हेलो फ्रेंड्स, तो आप सबका स्वागत है Karhales Physics के यूट्यूब चैनल में। हम Electrostatics के बारे में डिस्कस कर रहे थे, तो हमने गॉस थ्योरम एंड उसके एप्लीकेशन के बारे में डिस्कस कर लिया था। आज हमें बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को टच करना है, that is energy density. एकदम सिंपल कंसेप्ट है समझने के लिए। ये कंसेप्ट अगर समझ में आ गई तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करने में और सिंप्लिसिटी होगी, ठीक है। तो Energy Density मतलब होती क्या है, उसको क्लियर करने के लिए धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप थोड़े आगे बढ़ते हैं। तो देखो, बेसिकली आता है एनर्जी का डिस्कशन। एनर्जी मीन्स what, सबको बचपन से मालूम है। एनर्जी मतलब क्या होता है, एबिलिटी टू do work. ये जो वर्क है ये करने की कैपेसिटी या फिर एबिलिटी, ठीक है। तो एनर्जी को समझना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये वर्क मतलब क्या होता है ये अगर पूछेंगे तो इसकी डेफिनेशन हमारे पास नहीं होती है, ठीक है। किसी को भी वर्क के बारे में पूछा जाएगा तो एक ही आंसर आता है कि वर्क मतलब क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। लेकिन ये तो वर्क का फॉर्मूला बना, हमें यहाँ पे कंसेप्ट क्या है वर्क की ये समझना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए हम क्या करेंगे, कुछ एक्सपेरिमेंट कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो एनर्जी एंड वर्क का ये जो रिलेशन है ये अगर आपको समझ में आ गया तो बेसिकली हमारे फिजिक्स का यही प्रिंसिपल है। फिजिक्स में जो कुछ भी डेरिवेशन, जो कुछ भी फेनोमेनन, जितने भी कंसेप्ट अपन पढ़ेंगे वहां पे हर बार इन दोनों का रिलेशन होगा, इन दोनों का डिस्कशन होगा, इसके ऊपर हमें प्रोसीड करना पड़ेगा। जैसे कि कॉमन एग्जांपल होता है, देखो क्या होता है कि बेसिकली हम ग्राउंड फ्लोर पे एंड ग्राउंड फ्लोर पे से हमें एक बिल्डिंग के फोर्थ फ्लोर पे जाना है। तो जाते टाइम क्या होता है कि हम क्या करते हैं, ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट वर्क करते हैं। ग्रेविटेशनल फील्ड के अगेंस्ट क्या करते हैं, वर्क करते हैं। अब ये वर्क करने की एबिलिटी हमें किस कहाँ से आ गई, because हम खाना खाते हैं दिन में तीन बार चार बार, वहां से हमें एनर्जी मिलती है। ये एनर्जी हमारे बॉडी में स्टोर होती है in the form of muscle. And जब अपन स्टेयरकेस से ऊपर चढ़ने लगते हैं तो क्या होता है, ये मसल कॉम्प्रेस एंड एक्सपांड होते हैं एंड उस पार्ट में जो वर्क डन होता है उसका उसका यूटिलाइजेशन करके हम क्या करते हैं, ग्राउंड फ्लोर से फोर्थ फ्लोर तक आ जाते हैं। अभी कंडीशन क्या हुई, देखो एनर्जी थी इसलिए हमने वर्क किया। उसके बाद क्या हुआ कि आपका काम खत्म होने के बाद जब आप फोर्थ फ्लोर से नीचे आना ट्राई करते हो तो नीचे आते टाइम आपने ऑब्जर्व किया होगा कि ऊपर जाते टाइम जो एफर्ट्स आपने लिए थे, दो चार बार रुकना पड़ा था, स्वेटिंग हो रही थी, या फिर वहाँ पे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, ऐसे लग रहा था कि बॉडी की एनर्जी यूटिलाइज हो रही है। नीचे आते टाइम आपको समझ में भी नहीं आता है कि आप ग्राउंड तक कब पहुंच गए, या फिर आप अगर डायरेक्ट स्टेयरकेस से आने की बजाय टेरेस में जाएंगे और हवा में खड़े रहेंगे तो भी आप नीचे आ जाएंगे। इसका मतलब क्या होता है कि बेसिकली ग्राउंड से ग्राउंड से पर्टिकुलर हाइट तक जाने के लिए हमने एनर्जी का यूटिलाइजेशन करके वर्क किया था।
लेकिन नीचे आते टाइम हमें कोई भी वर्क करना ही नहीं पड़ा, ऐसे कैसे? इसलिए आपको ये रिलेशन समझना पड़ेगा कि बेसिकली फिजिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट रूल होता है every work done, every work done always get stored, every work done always go get stored in the form of energy, in the form of energy. हर एक वर्क डन क्या होता है, एनर्जी के फॉर्म में हमेशा से स्टोर होता है। तो इन दोनों का रिलेशन देखो, एनर्जी मतलब एबिलिटी टू do work, और वर्क क्या होता है, हमेशा स्टोर होता है in the form of energy. And इसके ऊपर से हमने law of conservation of energy बनाया था, जो एक्सप्लेन करता है कि energy energy neither be created nor be destroyed. इस एनर्जी को अपन क्रिएट भी नहीं करते हैं, इसको डिस्ट्रॉय भी नहीं करते, बस इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ता है from one form to another form. तो बेसिक अभी वर्क के ऊपर आना है। इसके इतने सारे डिस्कशन के बाद में हम कंक्लूड कर सकते हैं कि होता क्या है कि एनर्जी जब अपना फॉर्म चेंज करती है from one form to another form, तो उसके इन बिटवीन जो भी होता है उसको अपन वर्क डन बोलते हैं, ठीक है। तो उसको डिफाइन करने के लिए अपन ऐसे बोल सकते हैं कि energy in flow is nothing but work done. बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे कि हमें मालूम है फोटोसिंथेसिस होता है, उसमें सनलाइट आने के बाद प्रोसेस स्टार्ट होती है। इसका मतलब सनलाइट में जो लाइट एनर्जी थी उसने वर्क डन किया, जिसको अपन फोटोसिंथेसिस बोल रहे हैं। एंड उस फोटोसिंथेसिस का जो वर्क डन था उसका कुछ अमाउंट, बाकी तो मिनरल्स होती ही है, वाटर होता ही है, कुछ अमाउंट एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है। सेम अगर केस अपन पावर प्लांट की देखेंगे तो पावर प्लांट में भी क्या होता है, अपन कोल लेके आते हैं, कोल में क्या होता है, स्टोर्ड एनर्जी, उसको अपन इग्नाइट करते हैं तो उसका कन्वर्जन होता है हीट एनर्जी में। हीट अपन प्रोवाइड करते हैं वाटर को, फिर वाटर इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करके स्टीम बनाता है, स्टीम जाके टर्बाइन के ऊपर बम्बार्ड होता है, टर्बाइन वहां पे वर्क हो रहा है, अगेन वो स्टोर होता है in the form of mechanical energy. Turbine rotate हो रहा है, टर्बाइन के साथ में रोटर रोटेट हो रहा है, इसका मतलब वहां पे जो वर्क डन था मैकेनिकल एनर्जी में स्टोर हुआ था वो अगेन वर्क कर रही है, एंड उसके बाद में हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है, एंड वही इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूटिलाइजेशन करके अगेन हम वर्क करते हैं लाइट प्रोड्यूस करने के लिए या फिर फैन की यूटिलाइज करके फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कन्वर्जन मैकेनिकल एनर्जी में करने के लिए, ठीक है। तो इसका मतलब एनर्जी एंड वर्क डन एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होती है, ठीक है। ये हो गई इन जनरल फिजिक्स की कंसेप्ट। अभी टॉपिक की कंसेप्ट के ऊपर आना है हमें, हमें टॉपिक में पढ़ना है नेक्स्ट पॉइंट, वो है Energy Density. तो Energy Density में, डेंसिटी मतलब मालूम है हमें क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है। तो पहले हमें एनर्जी क्या होती है, कैसे आती है, इसको समझने के लिए एक छोटा सा डेरिवेशन इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, जिसमें अपन क्या करेंगे, पहले वर्क डन कैलकुलेट करने के लिए फोर्स कैलकुलेट करेंगे, जिसको अपन बोलते हैं mechanical force acting on a charge body, mechanical force acting on a charge body.
कोई भी एक चार्ज बॉडी है तो उसके ऊपर एक्ट होने वाला मैकेनिकल फोर्स हमें यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना है। देखो जो डेरिवेशन अपन आप अभी पढ़ेंगे कुछ खास ज्यादा काम का नहीं है, वहां से बस हमें कुछ फॉर्मूले मिलते हैं जो हमें Energy Density प्रूव करने के लिए रिक्वायर्ड होगी। ठीक है, तो कंसीडर करते हैं कोई भी एक बॉडी आपको दी है जिसके ऊपर चार्ज डिपॉजिट किया है और आपको यहाँ पे फोर्स कैलकुलेट करना है, और उसको कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे एजम्पशन इस तरह से है कि एक ही बॉडी है, वो भी चार्ज बॉडी है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि बॉडी का छोटा सा एरिया हमने लिया है डी एस, और डी एस को छोड़ के बाकी बॉडी जो है उसके ऊपर का ये चार्ज मैंने यहाँ पे शो किया है। तो यहाँ पे कंडीशन अपन एज्यूम कर रहे हैं कि बाकी बॉडी का पूरा चार्ज मिला के ये डी एस के ऊपर का जो चार्ज है उसको इस बॉडी से अवे पुश कर रहा है, एंड उस पुश करते टाइम कितना फोर्स होगा ये हमें कैलकुलेट करना है। हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है, इमेजिनरी कंसेप्ट है, ऐसे होता नहीं है, लेकिन फिजिक्स में हमें बहुत सारे एजम्पशन बनाने पड़ते हैं। हमें यहाँ पे एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए फोर्स लगता है और वो फोर्स का फॉर्मूला डिराइव करने के लिए अपन ये कंडीशन देख रहे हैं। तो अपन यहाँ पे एक सिंपल अरेंजमेंट बना देंगे। ये इस चार्ज बॉडी के आउटसाइड एक पॉइंट लेंगे ए, इनसाइड दूसरा पॉइंट लेंगे बी। तो कंडीशन क्या होगी देखो, यहाँ पे हमें E one and E two को कंसिडर करना है। ई वन मतलब electric field intensity due to charge on D S and E two का मतलब electric field intensity due to charge on remaining area. ठीक है, तो इनके डायरेक्शन अगर ड्रॉ करेंगे तो देखो कंडीशन किस तरह से बनती है कि हम एज्यूम करेंगे कि ए के ऊपर एक्ट होने वाली जो इंटेंसिटी है वो E one and E two, ये उनकी डायरेक्शन हमें मिल गई। हमें मालूम है कि electric field intensity always positively charge body से अवे एक्ट होती है। सेम केस बी पे इंटेंसिटी के डायरेक्शन अगर ड्रॉ करेंगे तो वो यहाँ से सॉरी वो इस तरह से मिलेगी, ये ई टू एंड ये बनेगी आपकी ई वन। अभी देखो ये ई वन जो है डी एस से अवे जाएगी, लेकिन ई टू है बाहर जानी है एक कॉर्नर में, इसलिए हमें यही डायरेक्शन उसकी कंसिडर करनी पड़ेगी। ठीक है, एंड हमने इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स की प्रॉपर्टी पढ़ी थी, तब हमने देखा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की प्रोड्यूस करने के लिए जो लाइंस ऑफ फोर्स है वो कंडक्टर के सरफेस को कट कर नहीं कर सकती है, इसलिए किसी भी चार्ज बॉडी के इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है, जीरो होती है। क्लियर है? तो आगे बढ़ने से पहले देखो एकदम सिंपल अरेंजमेंट हमने की है। क्या किया है मैंने फिर से एक्सप्लेन करता हूँ। एक चार्ज बॉडी थी, उसके ऊपर चार्ज डिपॉजिट किया, उसका छोटा सा एरिया डी एस कंसीडर किया, बॉडी के आउटसाइड पॉइंट लिया ए, इनसाइड पॉइंट लिया B, E one E two को कंसीडर करके उनके डायरेक्शन हमने यहाँ पे शो की है। ठीक है, तो ज्योमेट्री ऑफ फिगर से स्टार्ट करते हैं कि अगर पॉइंट ए का डिस्कशन करेंगे एट ए, तो वहां पे मुझे रिजल्टेंट इंटेंसिटी मिलती है E equals to E one plus E two, because both are acting in the same direction. इसको मैं इक्वेशन नंबर वन बना देता हूँ। आगे देखो, बाय जी टी, जी टी याद है आपको, गॉस थ्योरम, उसका थर्ड एप्लीकेशन का था कि कोई भी अगर चार्ज बॉडी है जिसकी पर्टिकुलर शेप नहीं है तो उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होती है सिग्मा अपॉन इप्सिलॉन। ये आपका इक्वेशन नंबर टू बना। दोनों की इक्वेट करूंगा तो यहाँ पे E one plus E two is equals to बनेगा सिग्मा अपॉन इप्सिलॉन। ये बना आपका थर्ड इक्वेशन, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या किया, बस जो दिख रहा था ज्योमेट्री ऑफ फिगर थी उसको थोड़ा सा इक्वेशन के फॉर्म में सिंप्लीफाई किया है, रीअरेंज किया है, नया कुछ भी नहीं है, ठीक है। आगे जाते हैं बी के ऊपर, तो एट पॉइंट बी, बी के ऊपर क्या होगा, देखो फिर से from geometry of figure resultant intensity जो है वो बनेगी E one minus E two, because both are acting in the opposite direction, it's a vector quantity. लेकिन बट हमने पहले से लिखा है कि ये जो इनसाइड वाली इंटेंसिटी है, ये जो इनसाइड वाली इंटेंसिटी है ये तो जीरो है। ये अगर अबव इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमें यहाँ पे समझ में आ रहा है कि E one and E two same होती है। Electric field intensity D S की हो या फिर रिमेनिंग ए चार्ज की हो, वो गिवन पॉइंट पे ऑलवेज सेम एक्ट होती है। सेम वैल्यू अगर अपन यहाँ पे पुट करेंगे तो मुझे यहाँ पे इक्वेशन मिलेगा, ई वन को रिप्लेस करते ई टू से, तो ये बन रहा है E two plus E two is equals to sigma upon epsilon. तो ई टू ई टू बना टू ई टू, तो इस तरह से ई टू बन रहा है sigma upon twice of epsilon. अब ये ई टू मतलब क्या है, electric field intensity due to remaining area. तो कंडीशन क्या है, देखो जब मैंने आपको तीसरे लेक्चर में, जिन्होंने देखा नहीं है चैनल सब्सक्राइब करो, और वहां पे Electrostatics का सेपरेट लेक्चर है based on electric field intensity, तब मैंने आपको इंटेंसिटी का ये फॉर्मूला एक्सप्लेन किया था फोर्स पर यूनिट चार्ज वाला। इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो फोर्स बन रहा है चार्ज इंटू इंटेंसिटी। अभी देखो ये डी एस के ऊपर का जो चार्ज है उसको रिपेल करना करने वाले करने के लिए रिस्पॉन्सिबल बाकी बॉडी का चार्ज है, इसलिए हमें ये इंटेंसिटी मतलब कौन सी लेनी पड़ेगी, ये Q on D S बना, इंटेंसिटी कौन सी होगी, रिमेनिंग एरिया की, मतलब ई टू बनेगी। तो यहाँ पे जो आपका मैकेनिकल फोर्स है F कितना बनेगा, अब ये Q, Q मतलब चार्ज है, अगेन कितना मालूम नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, फिर से सिग्मा को इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। सिग्मा बनेगी Q upon D S, तो Q बन गया सिग्मा इंटू डी एस, ठीक है। इसका यहाँ पे डायरेक्ट रिलेशन है, थोड़ा सा देख लो। तो यहाँ पे फोर्स क्या बन रहा है, sigma into D S into E two. E two कितना था अभी कैलकुलेट किया, सिग्मा अपॉन टू इप्सिलॉन। तो सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे सिग्मा इंटू सिग्मा बना sigma square into D S upon twice of epsilon. ये बन गया मैकेनिकल फोर्स जो एक्ट हो रहा है ऑन ए चार्ज बॉडी का कोई भी पर्टिकुलर एरिया। अगर मुझे फोर्स पर यूनिट एरिया चाहिए तो मैं इसको स्मॉल एफ बोलूंगा, जिसमें डी एस से डिवाइड करके डी एस डी एस cancel होके sigma square upon two epsilon ये एक्सप्रेशन मिल रहा है, ठीक है। ये होता है फॉर फोर्स एंड ये बना फॉर फोर्स पर यूनिट एरिया के लिए, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जो हमें रिक्वायर्ड होंगे Energy Density को स्टडी करने के लिए, ठीक है। आगे बस एक लास्ट स्टेप बाकी है, उसको इंट्रोड्यूस करने के लिए मैं क्या करता हूँ, ये ऊपर की जो हेडिंग है बस इसको रब कर देता हूँ, बाकी सब कुछ पार्ट सिंपल है, ठीक है। आगे देखो ये जो इक्वेशन है सेकंड वाला, वो एक्सप्लेन करना है कि E equal to sigma upon epsilon. तो मैं लिखता हूँ कि from equation number two sigma बना इप्सिलॉन इंटू ई। अब ये सिग्मा की वैल्यू मैं अगर ये फोर्स पर यूनिट एरिया में पुट कर दूंगा तो क्या होगा, सिग्मा स्क्वायर मतलब epsilon square E square upon twice of epsilon. तो यहाँ पे इप्सिलॉन इप्सिलॉन कैंसिल होके आपको एक्सप्रेशन मिल रहा है one by two into epsilon into E का स्क्वायर। तो ये होता है expression for mechanical force per unit area acting on the charge body, ठीक है। आगे का डेरिवेशन Energy Density जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है उसको समझने के लिए ये रिक्वायर्ड था, इसलिए यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया है, ठीक है। इसको एक मिनट में देख लो या फिर स्क्रीन पॉज करके भी देख सकते हैं, ठीक है। आगे मुझे प्रोसीड करना है Electric field Intensity के ऊपर। तो देखो कंडीशन क्या है, सॉरी Energy Density के ऊपर। तो कंडीशन हमने जो अभी एज्यूम की थी उसको ही मैं प्रोसीड करूंगा कि बेसिकली डायग्राम में एक चार्ज बॉडी हमें दिख रही है, उसका कोई भी एक सरफेस एरिया हमने डी एस कंसीडर किया था और उस डी एस के ऊपर फोर्स एक्ट होने की वजह से वहां पे कुछ तो हो रहा था, क्या हो रहा था हमें मालूम नहीं, लेकिन फोर्स कितना एक्ट हो रहा है ये हमें मालूम था, ठीक है। तो ये सब डिस्कस करते टाइम हुआ क्या, एज्यूम करते हुआ क्या, इस तरह से इस बॉडी ने मिला के क्या किया कि F इतना फोर्स जो कितना था sigma square D S upon two epsilon या फिर one by two into epsilon E square into D S, अभी प्रूव किया था, इतना फोर्स एक्सर्ट करके इस डी एस को बॉडी से निकाल दिया। मतलब ये डी एस अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे आके रुक गया है, ये सेम डी एस है, ठीक है। और इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ था, जैसे कि डी एल इतना डिस्प्लेसमेंट हुआ था छोटा सा। अभी हमने यहाँ पे देखा कि बेसिकली क्या हो रहा है कि डी एस ये सरफेस का ही पार्ट था, उसको बाकी चार्ज ने मिला के घर से निकाल दिया। तो हमारा फर्ज बनता है कि इस डी एस को उसके घर पे लेके जाके हमें छोड़ना है। प्रॉब्लम क्या है, उसको लेके जाते टाइम हमें अपोज होने वाला है, एंड अपोज कितना होगा, उतना ही होगा जिस फोर्स से जिस फोर्स से इस बॉडी ने डी एस को पहले निकाल दिया था। तो मतलब कंडीशन क्या है, एज्यूम करो अगर हमें डी एस को उस, उसके घर पे फिर से लेके जाना है तो हमें इस फोर्स इतना ही फोर्स एक्सर्ट करना पड़ेगा, but in the opposite direction. मतलब हम क्या करेंगे, इस डायरेक्शन में F इतना फोर्स एक्सर्ट करेंगे जिसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, again epsilon into half into E square into D S इतना होगा।
इतना फोर्स एक्सर्ट करके हम डी एल इतना डिस्प्लेसमेंट करेंगे, मतलब इस प्रोसेस में क्या होगा, करेक्ट है, वर्क डन होगा। तो ये वर्क डन कितना होगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो आपका वर्क डन बन गया one by two into epsilon into E square into D S into D L. But ये D S into D L मतलब इस तरह से है कि area into length which is nothing but the volume. तो इसको अगर मैं इस तरह से लिख दूंगा कि वर्क डन बना half epsilon into E square into V, V मतलब वॉल्यूम, कौन सी वॉल्यूम, जो डी एस यहाँ पे स्वेप्ट कर रहा है। तो इतना वर्क डन करने के बाद ये डी एस के ऊपर जितना चार्ज था हमने बॉडी के ऊपर डिपॉजिट किया। लेकिन जो हमने स्टार्ट में पढ़ा था लेक्चर के कि every work done will always get stored in the form of energy, इसका मतलब यही वर्क डन एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा। फिर हमारी एनर्जी बन गई E is equals to half epsilon E square into V। ये E मतलब एनर्जी है, ये E मतलब Electric field Intensity है, मैं इसको ई एन लिख देता हूँ, ठीक है। ये बन गई एनर्जी। देखो एनर्जी आई कहाँ से, फिर से एकदम सिंपल कंसेप्ट है, हमने डी एस को डिस्प्लेस किया, मतलब कि एक्चुअल में हमने किसको डिस्प्लेस किया, चार्ज को डिस्प्लेस किया। तो देखो इसके पहले का जो डेरिवेशन था, मैंने पहले बोला था हाइपोथेटिकली इमेजिनरी वैसे कभी होता नहीं कि जैसे चार्ज बॉडी चार्ज डिपॉजिट किया बीच में से कैप निकल के हवा में चले गई, ऐसे नहीं होगा, ठीक है। वो इमेजिनरी कंसेप्ट थी, वहां पे बस हमें ये फॉर्मूला रिक्वायर्ड था, इसलिए पूरी अरेंजमेंट अपन स्टडी कर रहे थे। एक्चुअल कंसेप्ट यहाँ पे कि हम डी एस को बॉडी के ऊपर लेके जा रहे हैं, डी एस को लेके जा रहे हैं मतलब चार्ज को बॉडी के ऊपर डिपॉजिट कर रहे हैं, मतलब कि हम बॉडी के ऊपर चार्ज डिपॉजिट करने की प्रोसीजर फॉलो कर रहे हैं जिसको अपन चार्जिंग बोलते हैं। तो कंडीशन क्या हो गई देखो कि during process of charging of the body हमें यहाँ पे वर्क डन करना पड़ा एंड यही वर्क डन स्टोर हुआ in the form of energy. Link लग रही है, देखो कंडीशन क्या है, इस बॉडी के ऊपर हमने चार्ज को डिपॉजिट किया, इस प्रोसेस को बोला गया बॉडी की चार्जिंग, एंड ये चार्ज करते टाइम, चार्जिंग करते टाइम हमें वर्क डन करना पड़ा एंड यही वर्क डन स्टोर हुआ in the form of energy, and इसी एनर्जी को बोला जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी। क्या बोला जाता है? Electrostatic potential energy. तो ये electrostatic potential energy per unit volume, इसको अगर v से डिवाइड करूंगा उसको मैं डिनोट करता हूं u से, is equals to बनेगा half epsilon into E square. This is nothing but the energy density of the medium. खत्म, ये आपकी energy density of the medium हो गई। मतलब कि अभी अपन इसको डिफाइन करेंगे कि बेसिकली क्या होता है, चार्ज को डिपॉजिट करने की प्रोसेस मतलब चार्जिंग। तो यहाँ पे स्टेटमेंट बनेगा during Process of charging of any body, work is required to be done, work is required to be done. ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है यहाँ पे, ठीक है, हो गया। अभी आगे क्या होगा, this work done, this work done gets stored, this work done gets stored in the form of, in the form of energy known as electrostatic potential energy. And फिर आगे लास्ट में this stored energy, stored energy per unit volume is called as energy density, is called as energy density. खत्म, ठीक है। ये डेफिनेशन कुछ इंपॉर्टेंट याद करने के लिए थी, इसलिए रैंडमली लिखा है, लेकिन कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो इसका मतलब क्या होता है, किसी भी बॉडी को जब भी अपन चार्ज करते हैं तो चार्ज करना मतलब क्या करना कि जो चार्जेस उस बॉडी के ऊपर पहले से प्रेजेंट नहीं थे उनको डिपॉजिट करना, और उनको डिपॉजिट करते टाइम हमें वर्क डन करना पड़ता है। तो ये वर्क डन हमेशा से स्टोर होता है in the form of energy. यहाँ पे उस एनर्जी का फॉर्म है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, एंड वही stored energy per unit volume, इसको बोला जाता है energy density of the medium, जो रिस्पॉन्सिबल होगी for the further work done which is done by electrical energy. Clear है? So this is all about energy density. Thank you. तो आपको आगे की वीडियो अगर चाहिए तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। कौन सा चैनल है हमारा? Karhales Physics, ठीक है। Karhales Physics चैनल को लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, और आपको अगर सेम टॉपिक की प्रिंटेड नोट्स या फिर वर्कशीट चाहिए तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine five one eight double five eight zero three seven. इस पे आपको व्हाट्सअप करना पड़ेगा, वहाँ पे आपको वर्कशीट्स एंड टॉपिक की जो सिनॉप्सिस प्रिंटेड नोट्स है वो भी मिल जाएगी, ठीक है। Thank you.